कि पिछले क्लास में बहुत से कोश्चन समझे हुए हैं बहुत से चेप्टर पढ़े हुए हैं आज कि रम आपके वेच लेकर आये हुए हैं बहुपत का भाग कैसे किया जलता हैं कि आप वाह Арkol के वाहत को समझाते हैं तो पिछ्प्टर को कुर रूप से बनानेंगे में सबसे पहले हम समझेंगे कि यह बहुता है सबकि सकते हैं वाइब पोलिनोमियल कि सबसेकरते हैं वैसा बिजिये बेंजग जिसका घात धानात्मक वैसा बिजिये बेंजग जिसका घात धानात्मक अर्धात प्लस में हो उसे बहुपत कहा जाता है पदि के अधार पर बहुपत के परकार का सकते हैं कि टाइप्स अफ पोलिनोम्याल इन विच बेस अफ टर्म तर देआर और फोडाइप्स अपasında टर्म में हियर। पॉलिनोमियल इनी विज बेस अप टर्म इनी मुनोमियल पॉलिनोमियल लिय। गे了 पॉलीनोमियल योग कि में कोई पूछ आप से कि बाद क्यादहार पर बहुपद कितने परकार करें तो प्रकार के होते हैं एक्पधी पश्चेर टीन प्रकार कर पहुते हैं एक्पधी बहुपद यिप्पन सुनियय बहुपद और अचल बहुपद पूछे एक पदि बहुपत कीसे करते हैं तो इसके लिए आपको डिस्कामिट टिक्स याद रखना पड़ेगा डिस्कामिट टिक्स करता है एक प्लस पद एक के मतलब एक तो वैसा बहुपत जिसमें एक पद हो सिर्फ एक पद हो उसे एक पदी बहुपद कहा जाता है इसमें एक पद होता है उसे एक पदी बहुपद कहा जाता है द्री पदी इसको तोड़ेंगे द्री प्लस पद द्री यानि दो द्री यानि दो तो वैसा बहुपद जिसमें दो पद हो उसे द्रीपदी बहुपद कहा जाता है एजामपल में ले सकते हैं आप लोग X प्लस 2, X प्लस 3 इसमें दो पद है जब दो पद आता है तो इसे द्रीपदी बहुपद कहा जाता है तिसरा वता है 3 आप प्लस पद त्री यानि तील पद यानि पद तो वैसा बहुपद जिसमें तील पद हो वोसे त्री पदी बहुपद कहा जाता है इसका यापल भी लिख सकते हैं एक से स्क्वार प्लस तू एकस प्लस त्री तो जिसमें तील पद रहता है वोसे त्री पदी बहुपद कहा जाता है सुन्य बहुपद, इसको सुन्य प्लस बहुपद, हम बह सकते हैं कि वैसा बहुपद, जिसका गुणांक सुन्य हो, उसे सुन्य बहुपद कहा जाता है, जैसे 0 into x², 0 into 5 x², 0 into 6 x², जैसे 1, 2, 3, 4, इसका मान नहीं बदलता है, एक स्वाई का मान बदलता है, जैसे 1, 2, 3, 4, इसका मान नहीं बदलता है, तोटल चीज को एक वाला हम रिपीट कर लेते हैं कि बहुपद क्या होता है वैसा विज्य गेंजर जिसका घात भानात्मा को अर्था क्लस में हो उसे बहुपद कहा जाता है पद क्या धारपद, बहपद मुख्यत पाच परकार के होते हैं, पहला होता है एक पदी, जिसका गरेजी होता है मनोमियल, तुसरा होता है द्रीपदी, जिसका इंगलिस होता है बायोनोमियल, तुसरा होता है त्रीपदी, जिसका इंगलिस होता है टैयोनोमियल, चोथा होता ह सुन्य बहोपद जिस्का एंगलिस होता है 0 path for H Casey जिसका God I am correct for the रोम्यलग ऊसे और भूंभ लू एक पड का होता हैं तो वैसे बूंद ऐसे के गुणा पर सुम्ध गुणा हों उसेप्रफित माद्य खाल जाता है जिसकी का मन नहीं बडलता है उसे कहा जाता है इसके बाद देखेंगे घात के अधार पर बहुपद के प्रकार How many counts of polynomial in image base of power तो there are three types of polynomial in image base of power घात के अधार पर बहुपद मुख्यता तिन प्रकार के होते हैं पहला कुछ आपके एग हातिये बहुपद दुसरा होता है तिरी घातिये बहुपद और तिस्रा होता है, तिरी खाकिए बहुपद, एक गात ये, एक होता है Liner Equasion, Quadratic Equasion, एक गात ये बहुपद, टूड़ेंके तो 1 अप प्लस घात, हम कहें हैं कि वैसा बहुपद, जिसका घात एक हो, उससे एक हात ये बहुपद कहा जाता है, जैसे में अपने सकते हैं hai इसका पावर पूछ नहीं है तो पावर क्या है ? the power क्वानत दुसरा होता है 'll Harrgach high a plus a three या यानि दो घात यानि पावर कर सकते हैं कि वैसा बहुपद जिसका घात दो हो उसे द्री घात की बहुपद कहा जाता है यहां पर द्री यानि दो हो गया एजांपल ले सकते हैं एक से स्क्वार प्लस त्री एक से स्क्वार माइस हाई क्या देख सकते हैं घात कितना है दो तो वैसा बहुपद जिसका घात एक हो उसे घात ये बहुपद कहते हैं वैसा बहुपद जिसका घात दो हो उसे त्री घात ये बहुपद कहते हैं और तिसरा होता है तिरी घात ये बहुपद जिसको पर सकते हैं 3 प्लस घात 3 यानि 3 घात यानि पावर तो वैसा बहुपद जिसके घात 3 हो वो से त्रिहाति ये बहुपद कहा जाता है जापने सकते हैं एकसे स्कुर थू एकस के पावर 3 इसे घात 3 है और 1 ऐसे के पावर 3 इसे घात 3 है तो जिसमीत बहुपद के घात 1 होगा घात 2 गहात ये बहुपद जात 3 होगा त्रिहातिया बहुपद है घिल्यवाद